नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हनुमान जी कलियोग के एक मात्र ऐसे देवता है जो अपने संपूर्ण स्वरूप के साथ प्रत्वी पर उपस्थित है और इसके कई प्रमान हमें मिल चुके हैं कई बार हनुमान जी ने अपनी भक्तों को साक्षा दर्शन भी दिये हैं ऐसा माना जाता है जिस भी स्थान पर राम कथा का पाठ होता है वहाँ पर हनुमान जी अवश्य आते हैं हनुमान जी को मा सीता के वर्दान स्वरूप अश्ट सिद्धियों की प्राप्ती हुई है और श्री राम के आशिरवात के कारण वे कलियुक के अंत तक प्रत्वी पर मौजूद रहेंगे हनुमान जी अपने भक्तों की सदैव रक्षा करते हैं सच्चे मन से पुकारने पर वे अवश्य चले आते हैं और अपने भक्तों की हर मनुकामना पूर्ण करते हैं हमारे देश में प्रते गाउं के बाहर हनुमान जी का मंदिर बनाया जाता है ताकि बुरी शक्तियां गाउं में प्रवेश ना कर सके। हनुमान जी का नाम लेने मादर से ही ऐसी बुरी शक्तियां दूर भाग जाती हैं। आज हम आपको हनुमान जी के चमत्कार की ऐसी एक सची घटना के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे जानने के बाद आपको सच में यकिन हो जाएगा कि हनुमान जी सच में हैं और वे अपने भगतों की रक्षा करने अवश्या आते हैं. अगर आप भी हनुमान जी को मानते हैं तो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो आईए आपको बताते हैं आखिर हनुमान जी के भक्त के साथ ऐसा क्या हुआ था लेकिन दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब करें साथे वीडियो को एक लाइक जरूर करें क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं दोस्तों ये घटना घटी महराश्टर के एक गाव बोरगाव में रहने वाले दत्राम सूर्यवशी के साथ बोरगाव में एक रेलवे स्टेशन है जहाँ पर कई लोगों की आत्म हत्या हुई है इसी कारण इस रेलवे स्टेशन को भूतिया स्टेशन माना जाता है यहाँ पर कई बुरी आत्माओं का वास है यह आत्माएं वहाँ पर आने वाले लोगों को ट्रेन के नीचे खीचती है और उससे उनकी जान चली जाती है इसी कारण रात की समय में कोई भी भूल से भी इस रेलवे स्टेशन के पास नहीं जाता सबी लोग यहाँ पर जाने से डरते हैं कई बार लोगों ने रेलवे की पटरी पर खड़ी विचत्र चहरे वाली औरतों को भी देखा है जो प्लेटफॉर्म पर खड़े लोगों को इशारा करके बुलाती है दत्तराम के साथ भी उस दिन कुछ ऐसा ही हाथसा हुआ था दत्तराम रोज बूरगाओं से दूसरे शहर में काम के लिए जाता था दत्तराम ने भी कई बार इन बुरी आत्माओं को महसूस किया था लेकिन उसे हनुआन जी पर पूरा यकीन था इसी कारण उसे इन आत्माओं का बिलकुल भी टर नहीं लगता था एक दिन दत्राम रात के समय अपना काम खत्म करके उस ट्रेइन से वापस लौट रहा था और उस रात रेलवे स्टेशन पर कोई भी नहीं था और दत्राम अकेले ही स्टेशन पर उतर गया जैसे ही उसने स्टेशन पर कदम रखा तभी किसी ने उसके बैक को पीछे की और खीच लिया दत्राम बैक के साथ ही प्लैटफॉर्म के नीचे गिर गया तभी अचानक से ट्रेन शुरू हो गई और धीरे धीरे आगे बढ़ गई तभी दत्राम के साथ ऐसा चमतकार हुआ कि जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे किसी ने दत्राम को ट्रेन के प्लैटफॉर्म के नीचे गिरते हुए देख लिया था तभी वो जोर-जोर से चिलाने लगा कोई आदमी ट्रेन की नीचे गिर गया है जल्दी ट्रेन की चेन खीचो तभी एक आदमी ने जल्दी ही ट्रेन की चेन खीच ले चेन खीचने के बाद ट्रेन थोड़ी दूर जाकर रुक गई सभी लोगों को लगा कि वह आदमी शायद मर गया होगा लोगों ने ट्रेन से उतर कर देखा तो उनके होश उड़ गए दत्राम धीरे से प्लेटफॉर्म पर चड़ कर उपर आ गया नजाने कैसे दत्राम प्लेटफॉर्म और रेल की पड़री के बीच में कैसे बचा रहा वहाँ पर ट्रेन की सीडिया भी थी जिसके कारण उसका बचना नामुम्किन था जरूर दत्राम की रक्षा किसी दैविक शक्ती नहीं की थी दत्राम ने मौत को इतना करीब से कभी महसूस नहीं किया था दत्राम को पता रग गया था कि ये हनुमान जी का ही चमतकार है और उन्होंने ही उसकी रक्षा की है तो रोज ट्रेन से आते जाते हनुमान चालिसा का पार्ट करता रहता था और अब तो उसे पक का यकीन हो गया था कि हनुमान जी सच में है जब लोगोंने दताराम से पूछा भाई तुम आखिर बच कैसे गए तब दताराम ने कहा जैसे ही मैं प्लेटफॉर्म के नीचे गिरा तो मैंने अपनी मौत को महसूस किया और मैंने अपने आँखी बंद कर ली और उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की जगे में नजाने किस तरह अचानक से लेटा हुआ था और जब ट्रेन रुकी तो मैं चड़कर उपर आ गया सभी लोग तत्राम को जीवित देखकर बहुत खुश हुए और तत्राम अपने घर लोटाया तत्राम आज भी वो हादसा भूला नहीं पाया है और वो आज भी हनुआन जी का रोज धन्यवाद करता है तो दोस्तों क्या आपके साथ भी कभी ऐसा चमतकार हुआ है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेर करें धन्यवाद